आप सभी को bhaiduj की बहुत सारी शुभकामनाएं और bhaiduj का आश्चर्यचकित वरदानमयी चीज़ों को जानने के बाद आज आप bhaiduj को और भी बहुत प्रेम और भक्ति भाव से आप मनाएंगे, क्योंकि इसका रहस्य बहुत बड़ा है और इसका वरदान अतुल्य है। इतना प्यारा वरदान है कि हर कोई चाहता है कि उसकी एक बहन हो और उसकी एक भाई हो। यम जब लड़कर आया तब उसकी बहन ने उन्हें, यमुना ने इतने प्रेम से खाना खिलाया कि वो इतने खुश हो गए यम कि उन्होंने उनकी बहन से बोला कि तुम्हें क्या वरदान चाहिए, आज मैं बहुत ज़्यादा प्रसन्न हूँ। तब उनकी बहन ने बोला कि आज के दिन जो भी बहन उनके भाई को टीका लगा के उनको भोजन कराएगी तो उस भाई को कभी भी मृत्यु का भय नहीं होगा। और इसी प्रकार से यम ने यमुना को वरदान दिया था कि जो भी आज के दिन अपने भाई को टीका लगा के उसे भोजन कराएगा, उस बहन का हाथ, उस बहन की हाथ कभी भी खाली नहीं रहेंगे, उसके हाथ में इतना धन, इतनी सुख समृद्धि होगी। इसीलिए आज के दिन बस आप एक विशेष ध्यान रखिएगा कि आज के दिन आप काजल का टीका अपने भाई को लगाइए, क्योंकि यमुना ने यम को काला टीका लगाया था, यानी कि काजल का टीका लगाया था। तो आज के दिन भाई को काला टीका लगाया जाता है, यानी कि काजल का टीका लगाया जाता है और अपने हाथों से भोजन कराया जाता है। और जो भी ऐसा करता है, बहन के हाथ कभी भी खाली नहीं रहते हैं और उस भाई को कभी भी मृत्यु का भय नहीं रहता है। तो आज मुझे यकीन है कि आपको सही मायने में bhaiduj का वरदानमय दिन का आपको आज पता चल गया होगा। तो अपने भाई को काला टीका लगाइए, काजल का टीका लगाइए और अपने हाथों से बना के भोजन कराइए, तो उस भाई को कभी भी मृत्यु का भय नहीं होगा, उसको यम का भय नहीं होगा और बहन के हाथ कभी भी खाली नहीं होंगे, उसके पास में इतना धन और समृद्धि रहेगा। तो फिर आप सबको bhaiduj की बहुत सारी शुभकामनाएं और अपने भाई को काजल का टीका लगाइए और अपने हाथों से भोजन कराइए और वरदानमय दिन को शुभ बनाइए और अपने जीवन में वरदान से भर दीजिए, क्योंकि bhaiduj सच में बहुत ही वरदानमय होता है, क्योंकि यम को टीका लगाया जाता है तो यम को टीका लगाने के बाद में कभी भी यम का और मृत्यु का भय नहीं रहता है। तो फिर हैप्पी bhaiduj और सब लोग अच्छे से bhaiduj मनाइए।